सर, अभी सर ने बताया कि इस समय जो जावड़ेकर जी से हमारी बात हुई, जावड़ेकर साहब ने टाइम नहीं दिया अपनी व्यवस्था, उन्होंने बताया कि मैं कैबिनेट मीटिंग के अंदर जा रहा हूँ। कैबिनेट की मीटिंग जरूरी थी, जो यहाँ 1.5-2 लाख की तादाद में शिक्षा मित्र बैठे हुए हैं, उनकी बात सुननी थी।
बिल्कुल सही है, जावड़ेकर जी से हमारी मुलाकात हुई, उन्होंने हमें बिल्कुल नज़रअंदाज किया, हमें नहीं बल्कि उन्होंने देश के भविष्य को नज़रअंदाज किया है, क्योंकि यहाँ जो 1.5 लाख लोग बैठे हैं वो 1.5 लाख स्कूलों से लोग बैठे हुए हैं और वो उन गरीब मजलूम किसान और मजदूरों के बच्चों को पढ़ाने वाले लोग बैठे हुए हैं जो कॉन्वेंट स्कूलों में नहीं पढ़ सकते। गरीबों के बच्चों को हम लोग शिक्षा देने का काम करते हैं। आज ये सरकार ने साबित कर दिया हम लोगों को दिल्ली की सड़कों पर ला करके कि उत्तर प्रदेश की सरकार हो या केंद्र की सरकार हो, उसे गरीब और मजलूम के बच्चों को शिक्षित करने से कोई सरोकार नहीं है। वो सिर्फ बड़े बड़े लोगों के और नौकरशाहों के बच्चों को कॉन्वेंट स्कूलों में शिक्षा देने का काम और दिलाने का काम करना चाहते हैं। इसलिए दमनकारी नीति अपनाते हुए हम उत्तर प्रदेश के शिक्षकों को दिल्ली की सड़कों पर आकर अपना आंदोलन करने को मजबूर किया गया है, जिससे उत्तर प्रदेश के विद्यालयों की शिक्षा पूर्ण रूप से ध्वस्त हो चुकी है। और इससे न सिर्फ शिक्षा मित्रों का प्रभावित हुआ है बल्कि उत्तर प्रदेश के उन गरीब मजलूम बच्चों का भविष्य प्रभावित हुआ है जो हमारे विद्यालयों में आकर पढ़ते हैं।
सर, एक तो कहते हैं कि अध्यापक का, टीचर का ये भारत निर्माण में, विश्व निर्माण में एक बहुत बड़ा योगदान होता है। आज शिक्षक इस रोड पर बैठे हैं।
जिस देश का शिक्षक सड़क पर होगा उस देश की उन्नति असंभव है, ये मैं नहीं कहता बल्कि शास्त्रों में लिखा हुआ है। और ये भारत सरकार से मैं मांग करता हूं कि आज भी समय है, आपको यदि 2019 का सपना देखना है और 2019 में दोबारा सत्ता प्राप्त करनी है तो एक बार फिर हम लोगों के ऊपर नजर उठा करके देखी जाए और देखा जाए कि उत्तर प्रदेश का शिक्षक आज किस तरह से परेशान है। यहाँ महिलाएं अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर बैठी हुई हैं। अगर आप लोगों ने हमारी मांगों को नहीं माना और समान कार्य समान वेतन लागू नहीं किया तो ये माँ और बहनें अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर संसद घेराव करने तक को मजबूर होंगी। किसी हालत में मानेंगे नहीं जब तक हमारा भविष्य निर्धारित नहीं हो जाता।
सर आपका नाम?
सैयद जावेद मियां, प्रांतीय प्रवक्ता, आदर्श समायोजित शिक्षक वेलफेयर एसोसिएशन, संयुक्त मोर्चा।
सर आपका नाम?
शिव कुमार शुक्ला, प्रांतीय संरक्षक संयुक्त मोर्चा, जो जिस मोर्चे के नीचे हम धरना दे रहे हैं, उत्तर प्रदेश।